जै श्री राधे दोस्तों मैं एस्ट लोजर नीलू चहोदरी केपी की बाणी चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ रोजाना राशी फल से सम्मन्दित सभी परकार की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल केपी की बाणी को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपके जीवन में सेहत, रोजगार, कारोबार, परिवार, तामपत्ते जीवन और प्रेम सम्मन्द को लेकर कोई भी परिशानी है तो हमी मैसेज की जरीए जरूर बताई मैं आपको परिशानी दूर करने की उपाई जरूर बताऊंगी राशी की पोरी जानकारी के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखें अगर आपको अपनी शाधी के बारे में जानना है कि आपकी शाधी कब और किससे होगी कैसा रहेगा आपका जीवन साथी, शाधी कितने दूरी पर होगी, जल्दी शाधी के लिए क्या करें तो इसके लिए आप अपना नाम, शेहर का नाम, जनम दीन और जनम का समय सही समय दें कि आपका जनम सुभा में हुआ है या शाम में, आपकी मदद जरूर की जाएगी प्लीज अधूरी जानकारी ना दें, इससे आपको समय पर जानकारी नहीं दे पाऊंगी अगर आप लग मैरिज को लेकर भविश्यवानी पाना चाहते हैं, तो अपने पार्टनर का पूरा विवरन हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आपको जल्द से जल्द पूरी जानकारी देंगे अगर रिप्लाई करने में आपको देरी होती है, तो आपनी राश बिल्कुल नहूं, आपको जबाब जरूर दिया जाएगा खास कर शनिबार और रभिवार के दिन आप अपने सभी सवालों का जबाब पास सकते हैं शाधी जीवन का सबसे महतकून बल होता है, जबकि उससे भी बड़ा है जीवन साथी से मिलना ऐसे में ये किसी भी व्यक्ति के लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है कि उसका जीवन साथी कैसा होगा और उसका स्वभाब किस तरह का होगा चीवन में एक ही बार शादी होती है इसलिए हर किसी को शादी का निन्ने बहुती सोच समझ कर लेना चाहिए ऐसा कहा जाता है कि पती पतनी का रिष्टा दो बिजली की तारों की तरह होता है अगर सही जुड़े तो हर तरफ रोशनी ही अगर गलत जुड़ जाए तो जोर का जटका लगता है जोति शास्त्र में कुंडली देखकर शादी की भविश्यवानी की जाती है इस अधार पर हर एक राशी और नाम की शादी का समय निधारित किया गया है साथ ही शादी किस नाम से होगी इसकी भविश्यवानी भी की ग उनमें कौन से गुण होंगे साथ ही शिगर शाधी के कौन से उपाय करें इस बारे में बताने जा रही हूं तो आएए पहले बी नाम के लड़के और लड़कियों का स्वभाब जानते हैं इसके बाद नाम गुण और शिगर शाधी करने के उपाय जानेंगे बी नाम के महिलाएं की खासियत होती है कि वैपुरूशों के लिए किसी रहसे से कम नहीं होती अपनी खुपसूरत चहरे और मिठास बोली के लिए हमेशा तारीफे बटोरती हैं यह महिलाएं वैभार से उदार होती हैं इनमें जुट और कपट बिलकुल भी नहीं होता धैरे के मामले में इनका कोई जबाब नहीं है बी नाम की महिलाओं का स्वभाब ऐसा होता है कि हर पुरुश उनके जैसा जीवन साथी पाने की इच्छा रखता है ऐसी महिलाओं को वैपुरुश पसंद आते हैं जो इनके साथ एक बहतर तालमेल बना कर चले इनकी पसंद का ध्य सजना सवरना इन्हें बहुत ही अच्छा लगता है प्रगती और सुन्दर चीजों के प्रती यह ज़्यादा आकरशित रहती हैं अगर आपका जीवन साथी बी नाम की महिला है तो आप से ज़्यादा लग की इस दुनिया में कोई इनसान नहीं है यह महिलाओं हमेशा अपन द लड़के और लड़के की शादी टी एस दता बी से होती है इस नाम के लड़कエ की शादी प्रया प्रांची प्रेणा परिनिती आदी नाम की लड़कियों से होती है वیसे ही बी नाम के लड़कियों की शादी प्रियांशू, प्रवीन, प्रकाश, हनियादी नाम के लड़कों से होती है वैसे बी नाम के लड़की और लड़कियों की शादी एच नाम से हो तो ये बहुती बहतर जोड़ी साफित होती है इससे इनका वेवाहिक जीवन बहुती सुक में बीदता है शिक्र शाधी करने के उपाई सोमबार को सफेद, मंगल को लाल और गुरुवार को पीले वस्त्रधारन करें नहाते वक्त पानी में थोड़ा हल्दी डाल कर नहाएं सूरेदेव को रोज जल जढाएं रात में पूर्वदिशा में सिर रख कर सोई तक ये के नीचे लोही की कोई धातू रखें अपने कमरे में राधा कृष्ण जी की तस्वीर जरूर लगाएं सोने वाले कमरे में पलंके नीचे कोई भी समान ना रखें अगर आप लड़की हैं तो गुरुवार का वरत जरूर रखें हर शनिवार को जल्मी काले दिल तिल मिला कर अरपित करें बी नाम के जीवन साथी के गुण आपका लाइफ पार्टनर धार्मिक प्रगती का होगा वे सेंटिमेंटल जादा होंगे और सुन्दर्ता उन्हें आकरशित करेगी उन्हें डांस, सिनेमा, म्यूजिक से खास लगाब होगा वे हर जीवन में, वे हर जीवन में समझोते करने वाले शक्स साबित होंगे उनके अंदर सब्र, सहनशक्ती, महनती और महत्वकांशी जैसे गुण होंगे वे रिफाइनरी या फेक्टरी जैसे फिल्ट से जुड़े हो सकते हैं जोतिश करना के अधार पर आपको यह जानकारी दी गई है इसमें बदलाब, संभव है तो दोस्तों इस तरह के औरने वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के डेस्बोट अथवा प्लेइलिस्ट पर जाएं और अपनी राश्य अनुसार वीडियो जरूर देखें तो दोस्तों आपको यह जानकारी कैसे लगी लाइक, कमेंट और शेयर कर हमें जरूर बताएं अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बल आइकन को प्रेस करना ना भूले माता राने की क्रिपा से आपके चेहरे पर हमेशा मुस्कान बनी रहे आप सब परिवार स्वस्त एवं सुखी रहे आप सभी के प्यार और स्नहे के लिए मैं आपको हिर्दे से धन्यबाद करती हूँ आप लोग इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहे इनी शुपकामनाओं के साथ मैं आप से विदा लेती हूँ तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए नमस्कार जै श्रीराधे